सो हेलो काईज कैसे आप से विलोग उमीद करता है बहुत अच्छा होगे और आज हम आया है गोराडी के मंदिर जो आपको पूरा व्यू दिखाऊंगा और बहुत ही खुबसूरत है आप ही काफे बन चुका है यहाप है मंदिर आप देख सकते हो कि यहाप जो दुकाने लाइ और देखने में भी काफी अच्छा लगता है और टूरिसम के हिसाब से भी इसको बनाए गया है और महारास्ट का इक बेस्ट प्लिस टेंपल में से इसको जो है इतना अच्छा तरीके से बनाया जा रहे तो जो भी इन्फोर्मेशन है बेसिक में आपको देनी कोशिश और कुछ आपको पुरा वियू भी दिखाऊंगा तो देक्टे पुरा मंधिर का परिसार और पुरा इन्जाए करते है हुआ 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 है अच्छे रंगोली का रेट है काफी का मैं और अच्छी रंगुली भी मिलती है और कवेरेटी की रंगुली मिलती है तो काफी दूर-दूर से लोग यहां पर जो रंगुली लेने के लाते हैं जैसे कि आप देख सकते हो कि काफी अच्छी ची डिजाइन भी आप यहां से ले जा सकते हो और घर पर अपने ज कंदी पेड़ काफी स्पेशल है और मातरानी को चड़ा जाता है तो भाईया है यहां पर जो सेल कर रहे हैं आप देख सते हो कि काफी गूप्सुरत है तो भाईया इसके बारे में बताएंगे दो शब्दमें यह मराटवडे का पेड़ा है सातारे जिल्ले का अपना उसमाना में राप बास तो पेड़ा वासे आता यह पेड़ा कंधी पेड़ा यह स्पेचल पेड़ा है और यह क्या बाहर करने मिलता है तो को यसी हमारे विफ्यार को कव मता न repetitive और जो भी आपके आपके मनो कामना बज़रु पूरी होगी मातर निगो खुश कीज़े तो आप भी खुश रहोगे तो यहां पर पूजा का पूरा आपको सामगरी मिल जाएंगी साथ में आपके देख सकते हो कि खिलो नहीं की बी दुकान लगे तो बच्छों के खिलो ने कर रहत उसके वज़े से भी कम है तो आप देख सकते काफी अच्छा है और काफी सारे दुकाने जो है खुल चुके है कर देख सकते है आप जो उदर का लेक देख रहे हो वो कोराडी का लेक है पावर प्लांट के लिए पानी आसा जाता है और यहां का पानी कभी नी अटता और यह जो छोटा बनाया गया आप जो देख रहे हो यह पर पहले बोटिंग हुआ करती थी और आप जो है यहां पर बोटिंग नहीं जाली कर रहा है और क्रेन लगी है जो इसा फुटपट बना रही है किनारे में तो यहां पर भी फॉंटन लगेगा और बहुत ही अमेजिंग बन रहा है काफी बड़े लेवल का काम है यह इसके लिए अभी काफी टाइम भी लग रहा है तो बहुत अच्छा होगा यह जो हाल देख रहे हो यह महापरसाद वतर digestive बहा जब करते है किसी भी दिन थेववार में हो गया यह नवरातरी में हो गया zijn अगर अपने तब महापरसाद यह पर देना चाहता है तो यहां पर बैटके खाने की विवसता की गई है और पहले काफी दिक्कथा होती थी तो उसके लिए यहाँ पर जो इतना अच्छा हॉल बनाएंगे आप देख सकते कि पुरी फर्स लगी यह चाद काफी अच्छा है बहुत अट्रेक्टिव है यह जो आप होटल देख रहे हो यह मंदिर के तरप का है और काफी अच्छा होटल है और यहाँ पर आपको साओध इंडियान और आइसक्रीम और को अगरे सारी चीज़े मिल जाएंगी तो आपको बहार से लानी की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर वेवस्ता की गई और काफी अ यह जो आप कंस्ट्रेक्शन देख रहे हो यहाँ पर बहुत सारी चीज़े नहीं बन रही है अभी और दो साल और लगेगा यह पर कंप्लीट होनी के लिए और दो साल के बाद में यह यह बहुत ही जबर्दस प्लेस तयार होगा पनके और टूरिजम के लिए भी और सब नच्डीक में सब नचभी में लिए संट्रीजड़े रिखाँ है कैसे ते ज शुल मुझे मालूम है रामधा ज़ैसा जो बना हुआ है आपने देखाँ और यहाँ बनने माला है रामधा कि जैसे और इधर में भी कंप्लीट काम के आणने का माया है आपगो सीक्श थार स मंदीर में तो ओलोग यहां पे रुख सकते है उसके एलिए और यहां पर जो आप देखोगे तो एक पार्क भी दिया हुआ है गार्डन हे महाँ पे तो गार्डन भी आपको दिखातें तो यह जो आप गार्डन देख रहो काफी अच्छा गार्डन था पहले और अभी यहापे काम जो हुआ है काम चालू है उसके वाद से जो इसका खराब है आलत लेकिन काम कम्प्लिट होने के बाद में जो यह गार्डन काफी अच्छा बन जाएगा तो ज़रूर आईए विज यहापे आकर तो बहुत बड़ी अप्लेस है जैसे कि आप देख रहे हो काफी खुबसूरत है और यह बहुत ही महनत से बन रहा है यार मंदीर क्यूंकि इसको लगबग दो साल तो होई गए जहां तक कि मुछे पता है और अभी और दो साल और लगेंगा इसको काम को कम्प्लिट होने में और आप देख सकते हो कि यह जो अबर दास तरीके से बन रहे है उपर में आप देख सकते हो अभी पी काम चालो है इसका यह में गेट है मंदीर का में गेट है और पीछे का भी एक गेट है तो यह में गेट है और यहां से अगर आप देखो गे ना तो जो मंदीर का आपको सिधा जो द्वार दीख रहा है वहां से देवी के दर्शन यहां से हो जाते है कहने का मतलब है कि यहां से देवी दिखती है और डारेक आपको दर्शन यहां से भी हो जाते है और वहां तके जा सकते हैं लोग बट अंदर में वीडियो शुट लेना मना है तो रूल्स को फॉलो हम करते हैं तो मैं आपको यहां से दिखा रहो बर भार से दिखारो अगर आपको देखन करना है तो काफे सारे और बी वीडियोजे यूटुब पर देख सकते हो तो मैं कोगँगा फुटेखने से अच्छा है कि यहां पर आई है तो ज्जाधा बेटर है क्योंकि वीडियो देखने में और लायू वहां तक के जाने में और देखने में एक अलगी फिलिंग है और देवी के दर्शन मंदिर में जाने के बाद ही होते है मैं यहां पर दिखा दूँगा तो माजानी आएगा तो आपको मेना मंदिर का परिसर पूरा आपको दिखाई दिये तो आपको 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 विजिट कीजिए और इंजोई कीजिए बहुत ही खुबसूरा देल तो आपको आपको दिखाई देख रहे हो आपको दिखाई देगा और यहां पर बटने के लिए बनाया गया बहुत ही सुन्दर है और पीछे में आप देख सकते हो कि काफी अच्छा खुबसूरत ग्रास लगाया गया है और वहां पर पानी के फ़वार अभी भी चाल हुआ है और काफी अट्रेक्टिव बनाया है अब देख सकते कि उस साइड में भी जो है और प्लेन करके ग्रास लगाई जाएंगी और काफी खुबसूरत इसको गार्डन को बना जाएगा तो और यहां से एक छोटा सा रौड रखा है यहां पर इंट्री केट रखा वाए और उपर से रस्ता है आने जाने के लिए जैसे आप देख रहे है तो आसे रस्ता है और इधर में भी गार्डन है पानी दाल तो बहुत तो अमेजिंग चीजे बन रही है, सच में जब कम्पलीट होगा तो दिल खुश हो जाएगा यह आप आके, ऐसे बना रहे, तो मैं तो बहुत खुश हूँ, यहां पे आके और यह देखके, I hope guys कि आपको भी जरूर मजा रहा होगा, और मजा अगर आया है इस वीडियो को कि आपने इंजॉई किया है, आपको अच्छा लगा है, तो प्लीज लाइक कर देना, ताकि हम और नेक्स्ट वीडियो बनाते रहे, अच्छा लगता है जब आपके लाइक और कमेंट आते हैं, तो यह उमीद करूँगा कि आप सभी को वीडियो जरूर पसंद आए होगा, अगर वीडियो पसंद आता, वीडियो को लाइक कर दीजे, शेर कर दीजे, और नए हो इस चैनल पर आपने चैनल को अभी तके सब्सक्राइब ने किया, तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजे, ताकि सभी वीडियो आपको मिलती रहे, नागपूर से रिलेटेड और पूर के है ना फिर मिलते किसी नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई